जल ही जीवन का आधार है, जल ही हमारा अस्तित्व है, लेकिन आज जल धीरे धीरे हमारी हथेली से निकलता जा रहा है। ऐसे में कुछ ऐसे जलनायक हैं जो इसे सहेजने में जी जान से जुटे हैं। ऐसे ही पर्यावरण प्रेमी हैं Laxman Singh, जिन्होंने 18 साल की उम्र में अपने गांव की तस्वीर को बदलने की ठानी और फिर पानी बचाने की तकनीक से 50 से ज्यादा गांव की तस्वीर को बदला। पानी बचाने की चौका तकनीक को अपनाया और न सिर्फ अपने गांव को बल्कि राजस्थान के 50 से ज्यादा गांव में चारागाह और तालाब बचाए। 35 साल से इस क्षेत्र में काम कर रहे Laxman Singh की पानी बचाने की तकनीक को आज देश और दुनिया में अपनाया जा रहा है।
रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून। इन शब्दों का अर्थ अपने ही नहीं औरों के भी जीवन में उतार देने वाले राजस्थान के गांव लुपाड़िया के समाज सेवी Laxman Singh जल क्रांति के नायक हैं। Laxman Singh ने पानी बचाने की चौका तकनीक और इसके लिए छेड़ी गई मुहिम से 50 से ज्यादा गांवों की तस्वीर बदल दी। तालाबों का पुनरुद्धार किया, चारागाहों को भी बचाया, खुद श्रमदान भी किया। Laxman Singh 18 साल की उम्र से ही जल संरक्षण के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने गांव-गांव, शहर-शहर जाकर चौका तकनीक और जल संरक्षण के बारे में लोगों को जागरूक किया। गांव के कई युवकों को साथ जोड़कर ग्राम विकास नवयुवक समितियों का भी गठन किया। वे प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन को ग्रामीण समुदायों के हाथों में वापस ला रहे हैं। पीढ़ी दर पीढ़ी दिया जाने वाला जल संरक्षण का स्थानीय ज्ञान आत्मसात कर लोकतांत्रिक जल प्रबंधन के स्वदेशी ब्लूप्रिंट को लागू करने के लिए राजस्थान के 80 से अधिक गांवों में युवाओं को प्रशिक्षित करने पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं।
40 बरस पहले हमारा इलाका जो है इसको लोकल शब्दों में काठेड़ा बोलते हैं, यानी कि ज़मीन काठी है और जब पानी गिरता है तो पानी चलने लगता है और रिचार्ज 3% ही होता है। हमें तालाब बनाना है इस एरिया में। चौका सिस्टम एक डिज़ाइन हमने निकाली कि पानी रुके बारिश का और वो बारिश का पानी ज़मीन में उतरे, और जब ज़मीन में पानी उतरेगा तो वो कुएं में उतरेगा और ज़मीन पानीदार बनेगी, जिससे हरियाली ऊपर आएगी। हमारे इलाके में हरियाली बड़ी गजब की है क्योंकि हमने चौका सिस्टम किया है और चौका सिस्टम छोटे छोटे स्ट्रक्चर हैं तो बरसात का पानी रोकता है। हमारे यहाँ गरीबी मिट चुकी है, यहाँ पानी की कोई कमी नहीं है, हमारे काम के लायक पानी है, हमारे काम के लायक ज़मीन उपजाऊ है। जब ये पद्मश्री का सूचना हमें मिली तो हमें ये महसूस हुआ कि वास्तव में कोई अच्छे काम के लिए भारत सरकार किसी के लिए सोचती है, पहचान के लिए सोचती है, और मुझे एक अच्छी पहचान मिली। हमको जब पद्मश्री मिला तो लोगों के दिमाग में आया है कि पानी का काम और मिट्टी का काम और पर्यावरण का काम जरूर करना चाहिए, इससे ज़िंदगी चलती है। पूरे भारत को पानीदार और पर्यावरणदार बनाना है हमें, ये हमारी जिम्मेदारी आ चुकी है और हम इसको करेंगे।
चौका तकनीक में बरसात का पानी जहां गिरता है वहीं एकत्रित होता है। इसमें लंबे ढलान को छोटे छोटे ढलानों में बांटने से पानी बहने की रफ्तार इतनी कम हो जाती है कि जमीन का कटाव नहीं होता। इससे पानी का बहाव रुककर जमीन में ही भरता जाता है। साथ ही घास, झाड़ियां और पेड़ पौधों को फिर से उगाने में मदद मिलती है।
Laxman Singh ji लंबे समय से जल संरक्षण के काम में जुटे हैं। उन्होंने अपने लापोडिया गांव को पानीदार बनाया, फिर नदी पर तरुण भारत संघ के साथ मिलकर यहाँ बहुत काम किया। उनका जीवन का बड़ा हिस्सा पानी के बड़े काम करने में लगा। उसका परिणाम है कि वो टोंक जिले में, अजमेर जिले में और कई जिलों में, गांव-गांव में, चित्तौड़गढ़ में, भीलवाड़ा में, गांव-गांव में उन्होंने पानी के काम किए। उन पानी के कामों से उनका जो इलाका था वो पानीदार बनने की दिशा में आगे बढ़ा। इसलिए Laxman Singh ji का काम जल संरक्षण की दिशा से बहुत अच्छा काम है। उनको पद्मश्री मिली, एक बार फिर उनको बधाई।
आज से दशकों पहले लोपाड़िया समेत राजस्थान के अनेक गांवों में जल स्तर नीचे जाने से लोगों को कुएं और बावड़ियों में जान जोखिम में डालकर नीचे तक उतरना पड़ता था और इसका असर खेती पर भी पड़ रहा था। Laxman Singh ने न केवल चौका तकनीक से जल स्तर को ऊपर लाने में मदद की, बल्कि शिक्षा के क्षेत्र में भी उत्कृष्ट कार्य किया। कई गांवों में स्कूल खुलवाए। आज Laxman Singh के प्रयासों से राजस्थान के गांव-गांव में अनगिनत चेहरों पर मुस्कान खिली है। बच्चियों के हाथों में पानी के घड़े नहीं, किताबें हैं। जल संरक्षक Laxman Singh को पद्मश्री पुरस्कार के लिए हार्दिक।